दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल पर। डियर, आप लोगों के बार बार कमेंट आ रहे थे कि यूपी टेट जो 2022 का आयोजन भी 23 जनवरी को कराया गया था, उसकी जो रद्द कराने की अपील पड़ी थी हाई कोर्ट लखनऊ बेंच में, उसका क्या हुआ? तो उसी क्रम में हम आपसे चर्चा करने आए हैं, बताने आए हैं कि आखिर उसकी सुनवाई कैसे हुई, क्या हुआ, क्या यूपी टेट परीक्षा रद्द होगी या नहीं। तो इस मुद्दे से अगर आप भी प्रभावित हैं यूपी टेट से तो बने रहिए चैनल पर। आइए शुरुआत करते हैं। ये आप देख रहे हैं कि ये जो इसके खिलाफ जो है रद्द करने के लिए अपील डाली गई थी वो 2 फरवरी 2022 को डाली गई थी। 7 फरवरी को ये आप देख रहे हैं रजिस्ट्रेशन करवाया गया था। अब मैं आपको दिखाता हूं कि इसकी सुनवाई कल हो चुकी है। ये देखिए, फर्स्ट हियरिंग जो है 9 फरवरी को हो गई है और इस पर काफ़ी तगड़ी बहस हुई और जो है इसमें जज महोदय ने इनसे अपने पक्ष को रखने की जब बात की गई तो देख लीजिए जो पिटिशनर थे वो कौन-कौन थे, ये आप देख पा रहे हैं किसने जो है मुकदमा दायर किया था लखनऊ हाई कोर्ट में। तो अनूप कुमार भारद्वाज के द्वारा ये मुकदमा दायर किया गया है, ये आप देख पा रहे हैं। और मैं आपको इससे पहले बता दूं कि परीक्षा में लगभग 22 से 24 लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे, लेकिन वहां जब आपत्ति या मुकदमा कायम करने की बात आई तो महज दो लोगों ने ही केवल इसमें मुकदमा कायम किया है कि परीक्षा रद्द हो। तो कोर्ट ने कह दिया कि बाईस लोगों, 22 लाख लोगों में से सिर्फ दो लोगों को ही आपत्ति है कि 2017 के पेपर का रिपीटेशन हुआ है, इसलिए इस एग्जाम को रद्द कर दिया जाए। तो जो कोर्ट ने कहा कि क्या सिर्फ दो लोगों के कहने से इस परीक्षा को रद्द किया जा सकता है, तो इस पर जो पिटिशंस थे अनूप कुमार भारद्वाज जी ने, उन्होंने कहा है कि महोदय ऐसा नहीं है, आनन फानन में हमने तुरंत ही जो है इस पर रिट दायर की थी, आप हमें जो है थोड़ा मौका दीजिए, मैं इसमें जो है जितने भी लोग, काफ़ी लोग जो है प्रभावित हैं, कईयों लाख अभ्यर्थी चाहते हैं कि यूपी टेट का परीक्षा जो है वो रद्द हो, आप हमें थोड़ा टाइम दीजिए, मैं इसमें पिटिशनरों की संख्या आप देखेंगे कि कितनी हो पाएगी। तो जज महोदय ने कहा कि ठीक है, अगली तारीख 21 फरवरी को लगाई जा रही है, अगर 21 फरवरी को ऐसा कुछ हो पाता है तो यूपी टेट का जो है उसमें कुछ हो पाएगा, वरना आप ये मान लीजिए कि ये कोर्ट से अर्जी रद्द हो जाएगी, यानी कि यूपी टेट किसी भी सूरत में जो है वो रद्द नहीं होगा। और इसी क्रम में आपको बता दें कि यूपी टेट का जो आंसर की है वो 22 फरवरी को आनी प्रस्तावित है और इसका जो रिजल्ट है वो 25 फरवरी को आने वाला है। तो ये कोर्ट अपडेट थी, कल सुनवाई हुई, जल्द ही अगले जब अपडेट आएगी तो आपको फिर से सूचित किया जाएगा। मिलेंगे जल्द ही आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching my video.